Hallo DLG Familie, ना wie geht's? इस वीडियो में हमने क्या डिस्कस करना है? Arbeit से रिलेटेड B1 level की German Vocabulary. So, los geht's! सबसे पहले नाउन्स देख लेते हैं। नाउन्स में सबसे पहले मस्कुलिन, der Hauptjob कहते हैं मेन जॉब को, der Nebenjob आपकी होती है साइड जॉब। इसी के साथ साथ एक होती है der mini job, जो कि बहुत ही कम टाइम के लिए आपको काम करना हो तो उसको मिनी जॉब कहते हैं। इसी तरह der Lebenslauf कहते हैं सीवी को। Der Kulturschock होता है कल्चरल शॉक, जो आप किसी नए मुल्क में जाकर फील करते हैं क्योंकि वो आपके कल्चर से बिल्कुल अलग होता है। Der Arbeitsbereich के दो तीन मतलब हैं। एक मतलब तो ये है कि जो वर्किंग एरिया है, स्पेस है आपकी वो, उसके साथ साथ Arbeitsbereich कहते हैं आपके फील्ड ऑफ वर्क को भी। जॉब को हम जर्मन वर्जन में die Tätigkeit कहते हैं, इसका मतलब ऑक्यूपेशन भी होता है। Die Probezeit कहते हैं प्रोबेशन पीरियड को, जिसमें कंपनी वाले आपको रखते हैं और चेक करते हैं कि आप काम वाम कर भी लेते हैं कि नहीं। Die Bewerbung कहते हैं एप्लीकेशन को। Die Förderung कहते हैं फंडिंग को, सपोर्ट को, और जैसे कि इस वर्ड से देखकर आपको पता चल रहा है, die Dienstreise कहते हैं बिजनेस ट्रिप को। Das Vorbild, Model, das Ergebnis, Result, das Heimweh कहते हैं होम सिकनेस को। जब आप अपने घर से बहुत दूर जाएं तो शुरू शुरू में घर की बहुत याद आती है, उसको जर्मन में हम das Heimweh कहते हैं। Das Arbeitsamt होता है एम्प्लॉयमेंट एजेंसी या ऑफिस, और das Arbeitsklima कहते हैं काम का माहौल, जो कि होता है आपका वर्किंग एटमॉस्फेयर। और भी बहुत सारे वर्ड्स के साथ एंड पे Klima आता है। क्या आपको कुछ याद है? अगर हाँ तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। Der Arbeitgeber, Employer, der Arbeitnehmer, Employee, काम देने वाला और काम लेने वाला या काम लेकर करने वाला। Der Dienstplan, word से पता चल रहा है सर्विस प्लान, जो कि हमें दिया जाता है कि इस दिन इस बंदे ने ये काम करना है, इतने टाइम के लिए करना है। इसी तरह der Männerberuf कहते हैं कोई ऐसा प्रोफेशन जो कि ख़ास तौर पे ज़्यादातर उसमें आदमी काम करते हैं। इसका ऑपोजिट क्या होगा, क्या आप गेस कर सकते हैं? वो होता है der Frauenberuf। तो एक वर्ड है हमारे पास der Migrationshintergrund, कहते हैं माइग्रेशन बैकग्राउंड। ऐसे लोग जो कि दूसरी कंट्री से आकर किसी एक कंट्री में काम करें, उनका होता है der Migrationshintergrund, उनका बैकग्राउंड माइग्रेशन या इमिग्रेशन से रिलेटेड होता है।
Die Arbeitsstelle कहते हैं जॉब पोजीशन को। Die Ausbildung होती है हमारी ट्रेनिंग या अप्रेंटिसशिप एजुकेशन को भी कहते हैं हम। और Fortbildung, अगर आप वर्ड नोट करें तो सभी के एंड में Bildung है। Bildung का मतलब एक्चुअली एजुकेशन होता है। Fortbildung का मतलब है फर्दर एजुकेशन और Weiterbildung का मतलब भी है फर्दर एजुकेशन। लेकिन अगर आप मुझसे पूछें कि इन तीनों वर्ड्स में आपस में डिफरेंस क्या है, तो Ausbildung Germany में किसी भी फील्ड की हो सकती है, जैसे कि पेंटर की, कारपेंटर की, किसी भी की, किसी की भी ना। लेकिन जो Fortbildung और Weiterbildung में असली डिफरेंस है, हालांकि दोनों का मतलब फर्दर एजुकेशन है या फर्दर ट्रेनिंग है, लेकिन Fortbildung का मतलब है जिस वर्किंग पोजीशन पे आप ऑलरेडी हैं ना, उसमें आगे मज़ीद आप महारत लें, वो होता है Fortbildung। और आम तौर पर जो कंपनीज़ जिन्होंने आपको हायर किया होता है वही आपको Fortbildungen कराती हैं। लेकिन Weiterbildung के लिए ज़रूरी नहीं कि आपका अपना फील्ड ही हो, किसी और फील्ड में, जैसे अगर मैं टीचर हूँ तो मैं मार्केटिंग में Weiterbildung कर सकती हूँ, या मैं सॉफ्टवेयर के प्रोग्रामिंग के किसी भी सर्टिफिकेट्स के लिए Weiterbildung कर सकती हूँ। तो ये इन दोनों में डिफरेंस है। जहाँ तक Beschreibung की बात है, वो होती है डिस्क्रिप्शन। ये भी डिफरेंट वर्ड्स के साथ मिलाकर हम इसको कर सकते हैं, जैसे कि Bildbeschreibung oder Jobbeschreibung। लेकिन जिस भी वर्ड के साथ Beschreibung आएगा तो उसका मतलब होता है तफसील, डिस्क्रिप्शन। Das Jobangebot, Job Offer. Das Wichtigste, सबसे ज़रूरी चीज़। Das Verständnis, समझ, अंडरस्टैंडिंग। Das Arbeitszeugnis कहते हैं उस रेफरेंस लेटर को जो कि आपको काम करने पर मिले। Das Baugewerbe कहते हैं बिल्डिंग सेक्टर को। Der Zuschuss कहते हैं ग्रांट को। Der Bauleiter Construction Supervisor. Straßenbau, यहाँ पर भी कंस्ट्रक्शन है तो सड़कों की कंस्ट्रक्शन। Bau जहाँ भी होगा तो उसका मतलब है कि कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड कोई बात हो रही होगी, इसी से वर्ब है bauen। Der Stundenlohn पर घंटा जो आप कमाते हैं उसको कहते हैं Stundenlohn। Der Bereitschaftsdienst कहते हैं, वैसे तो Bereitschaft कहते हैं रेडी होने को, तो ये ऑन कॉल ड्यूटी है, यानी ऐसी ड्यूटी जब भी आपको कॉल आएगी आपको ड्यूटी पर जाना पड़ेगा, तो उसको कहते हैं Bereitschaftsdienst। Die Umfrage, पोल या सर्वे। Die Gleitzeit कहते हैं फ्लेक्सिबल वर्क टाइम को, जैसे कि कुछ ऐसे काम होते हैं जिसमें कभी-कभी आपको Frühdienst, Spätdienst oder Nachtdienst भी करनी होती है, तो इस तरह के काम को die Gleitzeit कहते हैं। Die Tagesstätte कहते हैं डे केयर सेंटर, जहाँ पे काम करने वाली ख़वातीन अपने बच्चों को छोड़ती हैं। Die Arbeitskraft कहते हैं वर्क फोर्स को। Die Geschäftsidee, सॉरी थोड़ा मिसप्रोनाउंस किया मैंने, die Geschäftsidee Business idea. Das Arbeitsverhältnis कहते हैं एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट को या एम्प्लॉयमेंट रिलेशनशिप को। Das Sicherheitssystem Security System. Das Vorstellungsgespräch Job Interview. Der Schritt कहते हैं स्टेप को। डिफरेंट वर्ड्स के साथ इसको इस्तेमाल किया जा सकता है, जैसे कि Arbeitsschritt, der Migrant, Migrant, der Kletterpark, Climbing Park, der Sachbearbeiter कहते हैं केस ऑफिसर को या फिर कंसल्टेंट को। Der Vertriebsleiter, सिंपल Leiter के दो तीन ही मतलब हैं, जैसे कि हेड है, लीडर है या मैनेजर। Vertrieb कहते हैं मार्केटिंग को, तो Vertriebsleiter Marketing Manager. Die Pauschale कहते हैं फिक्स्ड रेट को, फ्लैट फी को, और der Migrant का फीमेल वर्जन है die Migrantin। इस रूल का तो हमें A1 level पर ही पता चल जाता है कि मस्कुलिन से फेमिनिन काफ़ी सारे नाउन्स के बन सकते हैं और वो इन लगाकर बनते हैं। Die Festanstellung कहते हैं फिक्स्ड जॉब को, फिक्स्ड पोजीशन को। Die Bürofläche कहते हैं ऑफिस का एरिया, ऑफिस की स्पेस, Fläche या। Die Büroleiterin, Office Manager, Office Leader, Leiter का फेमिनिन Leiterin। और इसके शुरू में हम बहुत सारे डिफरेंट वर्ड्स लगाकर उस चीज़ का Leiter हम बना सकते हैं, जैसे कि Reiseleiter भी होता है। Die Eröffnung कहते हैं इफ्तिताह को, Inauguration, Opening. Die Verarbeitung, Processing. Die Mangelware. Mangel का मतलब होता है शॉर्टेज, Ware होती हैं चीज़ें या गुड्स, तो ऐसी चीज़ें या ऐसे गुड्स जो कि कम हों। I think आजकल के दुनिया में शायद सोना कम रह गया है, इसीलिए उसकी प्राइसेस बहुत ज़्यादा हैं, और भी कुछ चीज़ें हो सकती हैं जो कि Mangelware हों। Die Verständigung कहते हैं अंडरस्टैंडिंग को। Die Berufserfahrung work experience ना। नाउन्स में कुछ आखिरी थोड़े से रह गए हैं, वो देख लेते हैं। Die Leiharbeit कहते हैं टेम्पररी काम को जो कि परमानेंट ना हो। Die Herzlichkeit Warmness, die Schwierigkeit मुश्किल डिफ़िकल्टी। Die Finanzquelle कहते हैं फाइनेंशियल सोर्स को, Quelle, या हम जैसे Bildquelle मैं कभी-कभी देती हूँ ना अपनी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमेशा, तो Quelle का मतलब है सोर्स ना, कहाँ से वो चीज़ ली गई है, तो Finanzquelle पैसों का सोर्स। Die Beratungsstelle कहते हैं एडवाइस ऑफिस को या एडवाइस प्लेस को, जहाँ से आपको एडवाइस मिल सके उस जगह को हम Beratungsstelle कहेंगे। कुछ वर्ब्स डिस्कस कर लेते हैं।
Stimmen के बहुत सारे मीनिंग्स हैं, लेकिन उनमें से दो हैं वोट करना या सही होना, टू बी राइट के मतलब में। Beachten कहते हैं, शुरू में याद होगा आपको A eins A zwei level पे Hörverstehen में bitte beachten Sie, तो वो यही beachten होता है जो कि untrennbares Verb है, जिसके साथ भी be आए वो सभी untrennbare Verben होते हैं। तो beachten का मतलब है जी to note, to pay attention to, ध्यान करना। Bestrafen कहते हैं पनिश करना। Begleiten कहते हैं अकम्पनी करना, किसी का साथ देना। Beitragen कहते हैं कंट्रीब्यूट करना या ऐड करना। Beantragen कहते हैं अप्लाई करना ना किसी चीज़ के लिए, उसके लिए हमें beantragen करना होता है। Begeistern कहते हैं जोश में होना, to delight, to be enthusiastic के मतलब में ना। जैसे नाउन्स में हमने डिस्कस किया था Leiter, उसी से वर्ब है leiten, लीड करने के मतलब में। Vernetzen कहते हैं टू कनेक्ट, टू लिंक के मतलब में। Ertragen होता है जी बर्दाश्त करना, टू सफ़र, टू बियर। Erledigen कहते हैं मैनेज करना, कोई काम सर अंजाम देना, erledigen। Kündigen beantragen का ऑपोजिट है। Kündigen कहते हैं जी रिज़ाइन करना, क्विट करना या कैंसिल करना ना। Aufhören होता है कोई चीज़ या कोई काम करना छोड़ देना, टू स्टॉप, टू एंड के मतलब में ना। Beliefern, सिंपल जो liefern है और beliefern दोनों का मतलब है सप्लाई करना, डिलीवर करना ना। Vereinen को आप ein से याद रख सकते हो, तो vereinen का मतलब है इकट्ठा करना, टू यूनाइट। Einteilen कहते हैं टू डिवाइड, बांटना। Anstellen, to hire, काम पर लगाना। Eröffnen कहते हैं इफ्तिताह करना, टू ओपन, टू इनॉग्रेट के मतलब में। Annehmen के बहुत सारे मीनिंग्स हैं, उनमें से दो हैं जी टू एज्यूम, टू एक्सपेक्ट ना। Übernehmen कहते हैं टू टेक ओवर, काम की जिम्मेदारी निभाना, कबूल कर लेना। उसके बाद है जी loskommen, to get away के मतलब में ब्रेकेबल होगा ये। Gründen कहते हैं to set up, to establish के मतलब में बुनियाद रखना। Beibringen कहते हैं टू टीच। उसके बाद है जी wegfahren, दूर चले जाना, टू गो अवे के मतलब में। Vorgehen कहते हैं आगे बढ़ना। ये आप नोट करें, weg, vor, जो इनके लफ्ज़ी मतलब हैं वर्ब्स के साथ अटैच होके कभी तो वही मतलब देते हैं, लेकिन कभी कभी बिल्कुल डिफरेंट। Nachgehen, अब ये पीछे जाने के मतलब में नहीं है, लेकिन nachgehen का मतलब है ट्रैक रखना, टू फॉलो अप के मतलब में ना। Ausarbeiten कहते हैं to work out, to elaborate. Zurücklegen कहते हैं to put back, to reserve के मतलब में इसको हम यूज़ करते हैं।
Aufbauen कहते हैं जी to set up, to build up के मतलब में। Empfinden, to sense, to feel. Vermitteln का मतलब होता है to mediate, to convey. Aufstreiben का मतलब है जी टू गेट होल्ड ऑफ, मेहनत और कोशिश से कोई चीज़ पा लेना के मतलब में इसको हम यूज़ करते हैं। Sich bewerben कहते हैं एप्लीकेशन देना या अप्लाई करना जॉब्स के लिए ना। Sich bewerben reflexives Verb है। Ernst nehmen, to take serious. Frei bekommen कहते हैं छुट्टी होना ना, टू गेट टाइम ऑफ, काम से छुट्टी होने के लिए हम frei bekommen के लिए वर्ब यूज़ करते हैं। Entlassen के बहुत सारे मीनिंग्स हैं। काम के रेफरेंस से इसका मतलब है जी रिमूव करना, फायर करना, लेकिन हॉस्पिटल से अगर हम entlassen हो तो उसका मतलब है कि हॉस्पिटल से हम डिस्चार्ज हो गए हैं। Vorhersehen ना, पहले से कोई चीज़ देख लेना, फोरसी के मतलब में इसको हम यूज़ करते हैं। Heranlassen कहते हैं to allow to come near ना। Aussterben होता है टू गो एक्सटिंक्ट, कोई चीज़ ख़त्म हो जाना टोटली, जैसे कि जो क्या है वो उस जानवर का नाम डायनासोर्स ना, वो एक्सटिंक्ट हो गए हैं ना, तो उसको aussterben करके हम मेंशन करते हैं एक टेक्स्ट में। Beeindrucken कहते हैं इम्प्रेस करना। Zurückkehren कहते हैं वापस लौटना ना, जैसे कि काम करने के लिए कुछ लेबरर्स बाहर जाते हैं तो जब वो वापस अपने मुल्कों में आते हैं वो zurückkehren करते हैं। Weiter verarbeiten कहते हैं फर्दर प्रोसेस करना, weiter further verarbeiten to process. अब बारी है कुछ एडजेक्टिव्स की। Stressig कहते हैं स्ट्रेसफुल को, टेंशन देने वाली चीज़ को। Selbstständig कहते हैं सेल्फ एम्प्लॉयड, जो लोग खुद काम करते हैं वो selbstständig होते हैं। Gestört कहते हैं डिस्टर्ब्ड, इसका ऑपोजिट हो जाएगा ungestört। Befristet कहते हैं टेम्पररी को और इसका उलट है जी unbefristet। इसी तरह langfristig कहते हैं लॉन्ग टर्म को और इसका ऑपोजिट है kurzfristig, सॉरी kurzfristig होता है शॉर्ट टर्म। अगर आप नोट करें तो इन सभी में वर्ड आया है die Frist ना। Frist का मतलब होता है टाइम पीरियड या टाइम फ्रेम ना। Vollständig कहते हैं फुल या कंप्लीट, इसको कैसे आप यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि vollständige Bewerbung, complete application ना। Begeistert कहते हैं एक्साइटेड को। Gestresst हम stressig को कह सकते हैं। Schockiert, shocked. Angestellt काम पर लगे हुए होना, एम्प्लॉयड। Geregelt कहते हैं रूल्स के तहत ना, या फिर कंट्रोल्ड इसका मतलब होता है। Ehemalig जो चीज़ हम पहले कर चुके हों, एक्स या फॉर्मर को कहते हैं तो ehemalig। Beeindruckt कहते हैं इम्प्रेस्ड को।
Belastend कहते हैं बर्डन्ड को, बोझ। Anerkannt कहते हैं रिकग्नाइज्ड को, अप्रूव्ड को। Anfänglich कहते हैं इनिशियल। याद है ना वर्ड Anfänger जो कि बिगिनर को कहते हैं। Anstrengend कहते हैं स्ट्रेसफुल को, थका देने वाला। आप नोट करें कितने सारे नेगेटिव वर्ड्स हैं काम से related. Stressig, gestresst, belastend, anstrengend. Grundsätzlich कहते हैं बेसिकली को। Alleinerziehend कोई भी हो सकता है, आदमी या औरत, उनके बच्चे हों लेकिन उनका पार्टनर ना हो तो वो अकेले पालने वाले होते हैं, तो उनको कहते हैं alleinerziehend। Pflegebedürftig, Pflege कहते हैं केयर को, bedürftig dependent, तो ऐसे लोग जो खुद से अपने काम ना कर सकें वो pflegebedürftig होते हैं। आप कुछ nützliche Ausdrücke देख लेते हैं जो कि होते हैं यूज़फुल फ्रेजेस। हमारे आज के टॉपिक से रिलेटेड ये हैं जी कुछ यूज़फुल एक्सप्रेशंस जो कि आप वीडियो पॉज करके नोट डाउन कर सकते हैं। और जाते जाते जल्दी से Hörverstehen कर लेते हैं, richtig oder falsch। ये ऑडियो ली गई है बर्लिना प्लाट्स 3 से, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। ये है जी Nummer 1, momentan hat er eine unbefristete Stelle. 2, er macht sich vielleicht irgendwann selbstständig. Viel Glück!
Herr Jankovic, Sie haben lange Zeit keine Arbeit gefunden und sind jetzt wieder angestellt. Wie sehen Sie Ihre Zukunft?
Ja, ich habe lange gesucht, bis ich dann letzte Woche endlich einen Job bekommen habe. Der Arbeitsvertrag ist auf ein Jahr befristet. Naja, nicht optimal, aber heute schon fast normal. Die meisten Leute hier sind nicht fest angestellt. Kollegen sagen, ich soll mir keine Sorgen machen, weil die Jahresverträge doch meistens verlängert werden. Es kommt zwar selten vor, dass ein Vertrag nicht verlängert wird, aber es passiert schon, besonders wenn jemand lang krank war oder herumgemeckert hat. Aber meistens ist es eher so, dass Leute von sich aus aufhören. Entweder suchen sie irgendwo anders etwas oder sie machen sich selbstständig. Aber wie gesagt, es gibt wenige Festanstellungen. Hoffentlich gehöre ich zu den Glücklichen, die irgendwann einen unbefristeten Vertrag bekommen. Das fände ich schon gut, weil mir die Arbeit wirklich Spaß macht. Aber wenn ich es nicht schaffe, wage ich vielleicht auch den Schritt in die Selbstständigkeit. Bei befristeten Stellen stellt man sich immer die Frage, wird mein Vertrag verlängert oder bin ich bald wieder arbeitslos? Das kann ich mir für mich auf Dauer nicht vorstellen.
ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे लाइक और कमेंट करके बताइए। अगर इसने आपकी हेल्प की है तो अपने Language Learning फ्रेंड्स के साथ जिनका लेवल B1 है उनके साथ ज़रूर शेयर कीजिए। दोनों चैनल्स के लिंक्स दिए गए हैं, अगर चाहें तो सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। Tschüss।